Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और एक बार फिर से आज हम करने वाले हैं current affairs, जिसमें है इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर के करंट अफेयर। Friends, मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब भी मुझे लगता है कुछ एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन बन रहे हैं करंट अफेयर से, तो मैं उससे रिलेटेड वीडियो बनाती हूँ, ना कि डेली इससे रिलेटेड, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट, और उसमें बहुत ज़्यादा लेट भी नहीं करनी है कि सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाए और तब हम वीडियो बनाएं आप लोगों के लिए, तो उससे बर्डन हो जाता है। तो इससे बढ़िया है कि हम छोटे छोटे पार्ट्स में जो जब इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हो हम उसे तभी कवर कर लें, ठीक है। और जब भी आप करंट अफेयर पढ़ें तो एक नोटबुक जरूर बनाएं और इम्पोर्टेंट जो आपको लगता है उसको जरूर नोट डाउन करें, ठीक है। साथ ही मैं आपको बता दूं कि जब हम इस करंट अफेयर को पढ़ेंगे तो हम बहुत सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करेंगे और मैंने आपको बताया है बहुत बार कि एग्जामिनर के मूड पे डिपेंड करता है कि क्या पता हम जो क्वेश्चन बना रहे हो कुछ और ही क्वेश्चन बना दें, टॉपिक वही रहे जबकि। तो इसीलिए आप वीडियो को पूरा सुनिएगा, जो चीज़ें मैं इससे रिलेटेड बताऊंगी उसे नोट डाउन भी करते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं करंट अफेयर को। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए, पहला क्वेश्चन है, कर्नाटक विधानसभा चुनाव परिणाम 2023 में किस पार्टी ने पूर्ण बहुमत प्राप्त किया? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है क्योंकि पूरे भारत में अगर आप देख रहे हैं तो कुछ राज्यों में, और अब उस राज्य का नाम आ गया है कर्नाटक, जहां पर पूर्ण बहुमत प्राप्त किया है बीजेपी को छोड़कर किसी दूसरी पार्टी ने, ठीक है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। तो पूर्ण बहुमत जो प्राप्त किया है वो किसने किया है? कांग्रेस ने किया है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के बाद। इसी के साथ अगर आप देखेंगे तो कर्नाटक में जो टोटल विधानसभा सीटें हैं वो कितनी हैं? 224 हैं, ठीक है। कितनी हैं? 224 हैं। और बहुमत के लिए कम से कम कितनी चाहिए थी? 113 चाहिए थी, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने यहाँ पर कितनी सीटें जीती हैं? 135 सीटें जीती, ठीक है। तो उनको पूर्ण बहुमत प्राप्त हो चुका है कर्नाटक में। साथ ही बीजेपी की अगर हम बात करेंगे तो 65 सीट्स बीजेपी ने जीती हैं। जो जेडीएस है वहाँ पे उसने 19 सीटें जीती हैं और बाकी जो अन्य सीटें हैं वो अन्य दलों ने जीते हैं जो वहाँ पे हैं। अब आप देखिए कि इम्पोर्टेंट इसलिए भी हो जाता है जो कर्नाटक विधानसभा का चुनाव है, क्योंकि यहाँ पर कर्नाटक में अगर ध्यान रखेंगे आप तो 1989 के बाद किसी पार्टी ने पूर्ण बहुमत प्राप्त किया है, ठीक है। कब से? 1989 के बाद, यानी 34 सालों के बाद, ठीक है। इसके अलावा अगर हम देखें तो 1989 में कांग्रेस ने ही वहां पर पूर्ण बहुमत प्राप्त किया था और 178 सीटें जीती थी तब, ठीक है। तो चलिए, ये इम्पोर्टेंट है, इससे रिलेटेड और चीज़ें भी अगर आपको मिलती हैं तो आप कर सकते हैं उसे, लेकिन ये सफिशिएंट है इस चुनाव से रिलेटेड, ठीक है।
चलिए दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे ध्यान रखिएगा। इसके जो अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है वो किया गया है ए के मोहंती को, और इनका पूरा नाम है अजीत कुमार मोहंती। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भारत में जो परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना हुई वो 1948 में, ध्यान रखिएगा 1948 में हुई, और इसके पहले अध्यक्ष थे डॉक्टर जहांगीर भाभा थे। ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। अब एक क्वेश्चन और पूछा जाए, कहा, पूछा जाता है कई बार कि भारत में जो परमाणु ऊर्जा विभाग, यहाँ पे आयोग की बात हो रही है, लेकिन मैं बोल रही हूँ कि भारत में जो परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना हुई वो नाइनटीन फोर्टी, सॉरी, फिफ्टी फोर में की गई। कब? 1954 में की गई। और ये जो विभाग है ये सीधे किसके अंतर्गत आता है? पीएम यानी प्रधानमंत्री के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो दो क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं कि जो परमाणु ऊर्जा आयोग है उसकी स्थापना कब हुई और प्रधानमंत्री के अधीन जो परमाणु ऊर्जा विभाग है इसकी स्थापना कब हुई। ठीक है, तो चलिए इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिंग लिरेन डैश के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बने हैं। ठीक है, बन गए हैं, और इसमें डैश यानी इसमें इस देश का नाम आएगा जहाँ के ये हैं। जहाँ हम देखेंगे आप क्रिकेट, फुटबॉल, कुश्ती और बैडमिंटन ऐसे गेमों में इंटरेस्ट लेते हैं कि कौन जीता, किसने जो विश्व चैंपियन बना, तो कई बार हम ऐसी चीज़ें छोड़ देते हैं जैसे विश्व चैंपियन कौन जीता शतरंज में। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं उस टाइम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चीन हो जाएगा। ठीक है, और पहली बार बना है चीन का कौन? डिंग लिरेन। ठीक है, तो क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अरुण गांधी व समरेश मजूमदार का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो आपको मैं बता दूं जो अरुण गांधी थे वो कौन थे? गांधी जी के पोते थे, और समरेश मजूमदार पश्चिम बंगाल के थे। ठीक है, इसके अलावा हमें क्वेश्चन क्या पूछा गया कि ये किस क्षेत्र से संबंधित थे या क्या थे, क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लेखक, और दोनों बहुत प्रसिद्ध लेखक थे। इनकी बुक्स आप देख लेंगे कि कौन सी बुक है। कई बार क्वेश्चन जब ऐसे फेमस पर्सनैलिटी की डेथ होती है तो उनकी बुक्स भी पूछ ली जाती है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसी शताब्दी पुरुष की उपाधि से सम्मानित किया गया यानी मैन ऑफ द सेंचुरी, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंडित राम किशन को, और इनकी एज है इस समय वर्तमान में 97, और भारत में जो समाजवाद है इसके वरिष्ठ और प्रतिष्ठित नेता और व्यक्तित्व रहा है भारत में इनका, तो इसे इन्हें जो मिला है वो मिला है शताब्दी पुरुष की उपाधि 2023 में। ठीक है, चलिए छठा क्वेश्चन देख लेते हैं।
हाल ही में जारी की गई सूची के अनुसार निम्न में से कौन सबसे ज़्यादा कमाई करने वाला खिलाड़ी बना है? और ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्रिस्टियानो रोनाल्डो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे आप। साथ ही कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये किस खेल से संबंधित है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। और आपने अगर कभी देखा होगा जीएस का पेपर, तो उसमें पूछा भी जाता है कि ये किस देश से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुर्तगाल हो जाएगा। ठीक है, तो बात समझ में आ गई है कि सबसे ज़्यादा कमाई करने वाला जो खिलाड़ी बना है 2023 में कौन बना है? रोनाल्डो, फुटबॉल खेल से संबंधित हैं और पुर्तगाल के फुटबॉलर हैं। साथ ही इनकी जो कमाई है 2023 में वो है एक सौ छत्तीस डॉलर, एक सौ छत्तीस डॉलर मिलियन। ठीक है, कई बार पूछ लिया जा सकता है ऐसा क्वेश्चन भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मौका चर्चा में बना, इसे मौका भी लिखा रहता है कहीं कहीं, ठीक है, मौका चर्चा में रहा है, ये क्या है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये भीषण चक्रवात यानी साइक्लोन है। इसकी उत्पत्ति हुई है बंगाल की खाड़ी में और इसके अगल बगल जो देश हैं, बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, ये इनके लिए खतरा है। भारत की बात करेंगे तो पश्चिम बंगाल और ओडिशा में इससे खतरा बना हुआ है। और इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि 2023 में जो पहला चक्रवात और जो तूफान है वो कौन बना है? मोखा बना है। ठीक है, तो कई बार क्वेश्चन ही पूछ लिया जाता है और साइक्लोन वगैरह से जो चर्चाओं में रहते हैं वहां से क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, चलिए आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में नीरज चोपड़ा ने किस स्थान पर आयोजित डायमंड लीग का खिताब जीता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दोहा इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इम्पोर्टेंट इसलिए है ये क्वेश्चन क्योंकि आप जानते हैं कि जो भारत के खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा, ये किस खेल से संबंधित हैं? जेवलिन थ्रो से संबंधित हैं। ठीक है, ओलंपिक हुआ था 2020 में टोक्यो में और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था उसमें। साथ ही पहले भारतीय खिलाड़ी जिन्होंने डायमंड लीग का खिताब जीता है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नीरज चोपड़ा से रिलेटेड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में किस राज्य में माही बांसवाड़ा परमाणु ऊर्जा परियोजना बनाई जा रही है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान हो जाएगा। और अगर हम देखें इसको याद कैसे करना है, क्योंकि राजस्थान में कौन सी नदी है? माही नदी बहती है। और जो राजस्थान में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा है उसको माही नदी दो बार काटती है। ठीक है, तो इसे ध्यान रखेंगे, माही नदी कहाँ है? राजस्थान में है। तो माही बांसवाड़ा परियोजना जो ऊर्जा परियोजना है वो भी कहाँ बन रही है? राजस्थान में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कस्तूरी रे इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आप देखेंगे इस पुस्तक में बताया गया है कि आदिवासी लड़की की कितनी प्रेरणादायक कहानी है, किस प्रकार से उनकी लाइफ में चैलेंजेस रहे, एक आदिवासी जीवन में कितनी कठिनाइयाँ और उन कठिनाइयों से होते हुए आज वो देश के सबसे बड़े संवैधानिक पद और प्रथम नागरिक राष्ट्रपति के पद पे पहुंची हैं। ठीक है, तो इसे ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह, किसे Laureus sportsman of the year 2023 का खिताब जीता है? ठीक है, किसने? चलिए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लियोनेल मेसी हो जाएगा। और ध्यान रखेंगे आप लोग, जो स्पोर्ट्स है, खेल है, इसमें सबसे जो बड़ा पुरस्कार होता है वो Laureus sportsman of the year होता है। ठीक है, तो इसे ध्यान रखेंगे किसने जीता? मेसी ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा कितने वीरता पुरस्कार प्रदान किए गए? और मैंने आपको ये होमवर्क भी दिया था, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। और राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? थर्टी सेवन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से किस देश ने साठ प्रतिशत वैश्विक मातृ मृत्यु दर, सॉरी, मृत्यु वाले देशों की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? और अगर आप देखेंगे तो आपको हैरानी होगी कि आज हम जहां विकास की इतनी बातें करते हैं और भारत को बताते हैं कि हम टॉप इकोनॉमी में शामिल हैं और हमारा जो विकास है हम विश्व में विश्वगुरु बनने जा रहे हैं, और स्थिति देखिए जो मातृ मृत्यु दर है उसमें शीर्ष स्थान पे कौन सा देश है? भारत है। ठीक है, तो एक सोचने का मुद्दा है भारत के लिए एक बहुत बड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धम शरणम गच्छामि प्रदर्शनी का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नई दिल्ली इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और इसमें भाग किसने लिया? इंटरनेशनल बुद्धा संघ जो है इसने भी भाग लिया और ये प्रदर्शनी पूरे इंटरनेशनल लेवल की थी, तो इसीलिए इसे, इस क्वेश्चन को याद रखेंगे, यहाँ से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, चलिए पंद्रहवां क्वेश्चन है, एलेसेंड्रा कोप्रेप को हाल ही में गोल्डन मैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, वे किस देश से संबंधित हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्राजील इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ध्यान रखेंगे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है और साथ ही इस पुरस्कार को क्या कहा जाता है? ग्रीन नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। ठीक है, किसे? गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तराखंड के किस धाम में ओम प्रतिमा स्थापित की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केदारनाथ धाम में। और ध्यान रखिएगा आप लोग कि केदारनाथ का जो घाट है वहाँ पर एक संगम घाट, वहाँ पर ये प्रतिमा स्थापित की जाए की जा रही है। और साथ ही अगर आप देखेंगे तो जो भी श्रद्धालु और तीर्थ यात्री होंगे तो यहाँ पे ये ओम प्रतिमा का दर्शन कर पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नेपाल में एक शेरपा गाइड ने कितनी बार माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है? ठीक है, शेरपा गाइड की बात हो रही है नेपाल के, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? छब्बीसवीं बार। और जो पहली बार इन्होंने फतेह की थी जो एवरेस्ट, वो की थी 1998 में, ठीक है। उसके बाद छब्बीसवीं बार, तो ये एक विश्व रिकॉर्ड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत यूरोपीय संघ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद टीटीसी यानी ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल की पहली मंत्रिमंडलीय बैठक कहाँ संपन्न होगी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत और यूरोपीय संघ का जो ये टीटीसी की है वो पहली मंत्रिमंडलीय बैठक है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है उन्नीसवां क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट, ऐसे क्वेश्चन काफी बार पूछे गए हैं। भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य 2022-23 कौन सा देश बना है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीदरलैंड हो जाएगा। और यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि 2022-23 में जो पहला निर्यातक देश है भारत के साथ वो कौन है? यूएसए है पहले नंबर पे, ठीक है, अमेरिका। दूसरे नंबर पे है संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई, और तीसरे नंबर पे हो गया है नीदरलैंड। और 2022-23 में जो नीदरलैंड और भारत का व्यापार है वो है तेरह अरब डॉलर, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे, कुछ भी पूछा जा सकता है। और साथ ही मैं आपको बताऊं कि भारत इन देशों के साथ पेट्रोलियम उत्पादों, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएं और रसायन और एल्युमिनियम के सामान को निर्यात करता है, ठीक है। तो तीसरे नंबर पे कौन बन गया है? नीदरलैंड बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ट्विटर की नई सीईओ कौन बनी है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लिंडा याकरिनो हो जाएगा। और ये महिला हैं सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनी है ट्विटर की। और ट्विटर क्या है? एक सोशल प्लेटफॉर्म है। और साथ ही अगर आप देखेंगे तो 2006 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में ब्रिटेन ने किस देश को लंबी दूरी की क्रूज मिसाइल दी है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? यू, यूक्रेन हो जाएगा। और इससे तनाव की स्थिति फैली हुई है क्योंकि यूक्रेन पे रशिया ने हमला किया है। तो ये जो स्थिति बन रही थी तब से तृतीय विश्व युद्ध की ओर संकेत कर रहा था, लेकिन जैसे तैसे ये चीज़ें थमी हुई हैं। लेकिन इस प्रकार से जब ब्रिटेन ऐसी मिसाइलें देगा यूक्रेन को तो स्थिति और नाजुक हो सकती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीबीआई का नया निदेशक किसे नियुक्त किया है? तो इसको आप देखिएगा, ऐसे क्वेश्चन काफी बार पूछे जाते हैं। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रवीण सूद हो जाएगा। और जो सीबीआई है यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो है, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है और भारत सरकार की प्रमुख जांच एजेंसी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है।
तेईसवां, भारत की पहली पॉड टैक्सी किस राज्य में शुरू होगी? तो राइट आंसर क्या हो जाएगी? उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो पॉड टैक्सियाँ होती हैं वो पैक्ड होती हैं और मेट्रो की तरह होती हैं, लेकिन मेट्रो काफ़ी लंबी होती हैं, ये छोटी छोटी होती हैं। तो पहला जो ट्रायल होगा वो कहाँ पे होगा? उत्तर प्रदेश में ही होगा इसका पूरा, ठीक है, और इसी राज्य में शुरू की जाएंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा नया ट्रांसपोर्ट विमान भारतीय वायुसेना के बड़े बेड़े में शामिल होगा? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और करंट का मुद्दा है ये। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी टू नाइन्टी फाइव इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इंपॉर्टेंट ये क्यों है? क्योंकि अगर आप देखेंगे तो इसका ट्रायल भी किया जा चुका है और भारत की जो कंपनी है टाटा समूह, ये इसका निर्माण करेगी पूरी तरीके से, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। चलिए पच्चीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस पोर्ट को सागर श्रेष्ठ सम्मान 2022-23 से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोची या कोचिन बंदरगाह को दिया गया है ये। इसके अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो कोचिन को जो ये सम्मान दिया गया है वो क्या दिया गया है? किस क्षेत्र में? गैर कंटेनर टर्न अराउंड के उसमें दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे जो कार्गो प्रबंधन है इस मामले में किसको दिया गया? पारादीप बंदरगाह को दिया गया है सागर श्रेष्ठ सम्मान। और किसके द्वारा दिया जाता है ये? जो जहाजरानी मंत्रालय है इसके द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो इसे ध्यान रखेंगे और इनकी कैटेगरीज अलग अलग होती हैं कि किस कैटेगरी में दिया गया है। तो ये हो गए हमारे करंट अफेयर्स, मेन इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है ये। अगर आप देखेंगे हर question point of view, exam point of view से इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। I hope आपने पूरा देखा होगा, नोट्स बना दिए होंगे। मिलते हैं हम नए टॉपिक के साथ। और बाकी हिंदी से रिलेटेड और करंट अफेयर से रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियोस अपलोड किए हैं, अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो आप उनको ज़रूर देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। पढ़ते रहिए।